नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times और मैं कीर्ति। इस दुनिया को अलविदा कह गए Mulayam_Singh_Yadav एक ऐसे व्यक्तित्व के थे जिन्हें हर कोई याद रखेगा और उनसे हर कोई जुड़ा था। हर बच्चे, बड़े, जवान के दिल में नेताजी ने एक खास जगह बनाई। बतौर पहलवान शिक्षक की भूमिका निभाने के बाद मुलायम सिंह ने सियासत में लंबी पारी खेली, इसलिए उन्हें राजनीति का माहिर खिलाड़ी भी माना जाता है। एक असल पहलवान से वो राजनीति के पहलवान कैसे बने, लेकिन इन सब के बीच मुलायम सिंह की वो एक इच्छा भी आज हम आपको बताते हैं जो नेताजी के जाने के साथ ही अधूरी रह गई।
बहुत से लोग इस बात को सुनकर चौंक गए होंगे, मगर सच यही है कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह पहले पहलवानी को अपना पेशा बनाना चाहते थे, पर वक्त का सिक्का कुछ यूं पलटा कि वो पहलवानी छोड़ राजनीति के दंगल में उतर गए। साल उन्नीस सौ बासठ का वो दौर जब जसवंत नगर क्षेत्र के एक छोटे गांव में विधानसभा चुनाव का प्रचार प्रसार अपने चरम पर था और उसी समय उस गांव में कुश्ती की प्रतियोगिता का प्रोग्राम भी किया जा रहा था। जब कुश्ती की प्रतियोगिता की खबर उस समय के संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे नत्थू सिंह को मिली तो बिना देर किए हुए प्रतियोगिता देखने पहुंच गए। उस कुश्ती की प्रतियोगिता में पहलवान थे Mulayam_Singh_Yadav, जिन्होंने अपनी पहलवानी की ताकत दिखाते हुए उस गांव के कई पहलवानों को धूल चका दी। Mulayam_Singh_Yadav के साहस और हुनर को देखकर नत्थू सिंह प्रभावित हो गए और अपनी कुर्सी से उठकर उन्होंने अपना हाथ मुलायम सिंह के सर पर रख दिया और उसी समय से Mulayam_Singh_Yadav ने नत्थू सिंह को अपना गुरु मान लिया और उनकी शरण में आ गए। इसी बीच मुलायम सिंह को एक स्कूल में शिक्षक की नौकरी भी मिल गई। ऐसे मुलायम ने पहलवान से शिक्षक का सफर किया। साल उन्नीस सौ सड़सठ में नत्थू सिंह मुलायम सिंह के ऊपर फिर मेहरबान हुए और उन्हें संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के टिकट पर विधानसभा चुनाव लड़ने का मौका दे दिया। मुलायम सिंह ने इस मौके को अपनी मुट्ठी में ले लिया और जसवंत नगर सीट से कांग्रेस उम्मीदवार लाखन सिंह यादव को भारी वोटों से धूल चटा दी। बस यहीं से मुलायम सिंह ने उड़ान भरी और राजनीति के शिखर पर चढ़ना शुरू कर दिया।
मुलायम 1967 से लेकर 1996 तक आठ बार विधायक बने। 1996 में उन्होंने पहली बार लोकसभा का चुनाव लड़ा और विजयी हुए। इसके बाद से अब तक सात बार लोकसभा सदस्य रहे और अंतिम सांस तक वो लोकसभा के सदस्य थे। लेकिन इन सब के बीच एक साल मुलायम के लिए बेहद खास था। वो साल था 2012 का, जब विधानसभा का चुनाव हुआ था, जब सपा को बहुमत मिला और अखिलेश को मुलायम सिंह ने मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठाया। मुलायम सिंह ने बेटे की ताजपोशी की और अखिलेश के लिए राजनीति का रास्ता साफ कर दिया था। पहलवानी में अपना लोहा मनवाने वाले मुलायम सिंह के इस फैसले को सियासी गलियारों में एक बड़े राजनीतिक दांव की तरह देखा गया। राजनीति में बड़े-बड़े दांव चलने वाले मुलायम के मन को लोग कहते थे कि समझना आसान नहीं था, लेकिन मुलायम के मन में एक कसक जो आज तक बाकी है और वो है मुलायम का प्रधानमंत्री बनते बनते रह जाना। मुलायम के छोटे भाई ने इस बात का जिक्र किया था और एक इंटरव्यू के दौरान इस बारे में बताया था कि लालू ने सब कुछ किया था। मुलायम के छोटे भाई ने इस बात का जिक्र किया और उनके ना प्रधानमंत्री बनने के पीछे का राज खोला। उन्होंने कहा, लालू ने सब कुछ किया था, इनके साथ शरद पवार भी मिल गए और उनके साथ एक और नेता भी था। प्रधानमंत्री तो बन गए थे मुलायम, सुबह शपथ लेनी थी और रात में ये हो गया। यानी नेताजी की प्रधानमंत्री बनने की इच्छा लालू यादव, रामविलास पासवान और शरद पवार के चलते अधूरी रह गई। Mulayam_Singh_Yadav ने भी एक इंटरव्यू Mulayam_Singh_Yadav ने भी एक इंटरव्यू में इस घटना का जिक्र किया था। उन्होंने कहा था, हमें सुबह आठ बजे प्रधानमंत्री की शपथ लेनी थी, मीडिया आ चुकी थी, सब तैयार था, लेकिन सब चीजें तय होने के बाद भी पूरा मामला पलट गया। बता दें, फिर मुलायम नहीं, एच डी देवगौड़ा बने थे प्रधानमंत्री। आज नेताजी इस दुनिया में नहीं, पर उनके किस्से, उनके यादें और उनका राजनीतिक सफर, उनके राजनीतिक दांव पेच हमेशा लोगों के लिए मिसाल की तरह कायम रहेंगे।